नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी मोहन जी NAKSHATRAVANI चैनल से माँ तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। राशिफल के श्रृंखला में आज 12 नवंबर 2022 दिन शनिवार, मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि, चतुर्थी तिथि दस बज के पच्चीस मिनट पीएम तक रहेंगे। नक्षत्र मृगशिरा सात बज के तैंतीस मिनट एएम तक रहेंगे। उपरांत आर्द्रा नक्षत्र का आगमन हो जाएगा, जिसके स्वामी राहुदेव हैं। चंद्रमा mithun राशि में रहेंगे पूरे दिन। आज का अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट एएम से लेकर बारह बज के सत्ताईस मिनट पीएम तक रहेंगे। अमृतकाल दस बज के नौ मिनट पीएम से लेकर बारह बज के छप्पन मिनट एएम तक रहेंगे। राहु काल आठ बज के उनचास मिनट एएम से दस बज के ग्यारह मिनट एएम तक रहेंगे। रात्रि राहु काल आठ बज के अट्ठारह मिनट पीएम से नौ बज के पचपन मिनट पीएम तक रहेंगे। तो आइए आज का राशिफल शुरू करें। सबसे पहले Mesh Rashi. चंद्रदेव आपके तीसरे स्थान में बैठे हुए हैं मंगल के साथ। चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट के बाद राहु के नक्षत्र में चले जाएंगे। सात बज के तैंतीस मिनट के बाद चंद्रमा राहु के नक्षत्र में रहेंगे और सात बज के तैंतीस मिनट एएम के पहले चंद्रदेव मृगशिरा मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। तो सात बज के तैंतीस मिनट एएम के बाद आपका कुछ यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है। पड़ोसियों से आपको लाभ हो सकता है। विशेष करके लकड़ी के उद्योग वाले को काफ़ी लाभ होगा, शिपिंग के उद्योग वाले को काफ़ी लाभ होगा। शुक्रदेव वृश्चिक राशि में अष्टम में बैठे हुए हैं और शुक्र बृहस्पति के नक्षत्र में है। बृहस्पति आपके बारहवें में बैठे हुए हैं। एक तरफ खर्च की अधिकता रहेगी, दूसरी तरफ खर्च को आप कम करना चाहेंगे, लेकिन खर्च की अधिकता अत्यधिक रहेगी। सूर्य, केतु, बुध आपके सप्तम में बैठे हुए हैं। पराक्रम आपका बढ़ा हुआ रहेगा, मनोबल आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा।
लेकिन जो व्यक्ति प्रशासन में है, सूर्य और केतु की युक्ति है, तो थोड़ी सावधानी से काम करेंगे, आपको कई तरह के कष्ट भी हो सकते हैं। जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, उनके के लिए समय काफ़ी अच्छा है, उन्हें काफ़ी सफलता मिलेगी। जो व्यक्ति एजुकेशन लाइन में है, उन्हें भी काफ़ी सफलता मिलने की उम्मीदें हैं। जो व्यक्ति लोहे के व्यापारी हैं, जो व्यक्ति वकील हैं, उनके लिए पूरा का पूरा दिन बहुत अच्छा है। आठ बज के पैंतीस मिनट सुबह से ग्यारह बज के बत्तीस मिनट सुबह तक ये समय काफ़ी एनर्जेटिक वाला समय है। लेकिन इस समय जो व्यक्ति अनैतिक संबंध में है उनके के लिए काफ़ी बुरा समय है। जो व्यक्ति लिविंग रिलेशन में है उनके के लिए बुरा समय है। जो व्यक्ति विशेष करके होटल उद्योग से जुड़े हुए हैं उनके के लिए भी अच्छा समय नहीं है। थोड़े से बेचैन रहेंगे आप, महिलाओं से झंझट लड़ाई हो सकता है, तो ये समय बहुत अच्छा समय आपके लिए नहीं है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेके तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय स्वास्थ्य पर थोड़े से ध्यान देने का समय है। स्वास्थ्य पर आप विशेष ध्यान दें। खर्च में थोड़ी सी कटौती करने की काफ़ी ज़रूरत होगी आपको। विदेश से कुछ अच्छे समाचार सुनने की संभावना आपकी प्रबल है। जो व्यक्ति विदेश से व्यापार करते हैं उनके के लिए समय अच्छा है। विदेश से आपको अच्छी संभावनाएं होंगी, विशेष करके जो कॉस्मेटिक का काम करते हैं, जो फैशन डिजाइनिंग का काम करते हैं। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय कर्म के क्षेत्र के लिए ये समय काफ़ी कारगर है। काफ़ी मेहनत करनी होगी और मेहनत से आपको काफ़ी लाभ मिलने वाला है। जो व्यक्ति जमीन जायदाद का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति खनिज पदार्थ का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति लोहे का व्यापार करते हैं, उनके के लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति शिपिंग का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति टूर एंड ट्रेवल का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति लिक्विड बेस्ड व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति लकड़ियों का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति इलेक्ट्रिक सामान का व्यापार करते हैं, उनके के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति धर्मगुरु हैं, जो व्यक्ति योग का स्कूल कॉलेज चलाते हैं, योग की शिक्षा देते हैं, उनके के लिए भी समय काफ़ी अच्छा है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, तो ये समय काफ़ी अच्छा है, आपका लाभ मिलेगा आपको। सात बज के उन्नीस मिनट से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक थोड़े से बुद्धि पजल रहेंगे, कोई भी काम करने में थोड़ा सा आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। बुद्धि ज़्यादा काम नहीं करेंगे, लेकिन काफ़ी एक्टिवेट रहेंगे आप, काफ़ी इंटेलिजेंट रहेंगे। स्कूल के व्यापारी को इस समय काफ़ी लाभ मिलेगा, जो एजुकेशन से रिलेटेड है काफ़ी लाभ मिलेगा, जो ग्रोसरी का व्यापार करते हैं उन्हें काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। तो कुल मिलाकर दिन आपका काफ़ी अच्छा है। आज के दिन आप हनुमान चालीसा का जरूर पाठ करें, तीन बार कम से कम। उपरांत शनि के मंत्रों का जाप करें। ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः, ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः। साथ ही साथ संध्या के वक्त शमी के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक जलावें और वहीं बैठकर आप शनि स्तोत्र का पाठ करें जो राजा दशरथ द्वारा कृत है। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। वृषभ राशि, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आपके द्वितीय स्थान पर, मंगल के साथ शानदार लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं। चंद्रमा मिथुन राशि में है और सारे दिन मिथुन राशि में रहेंगे। साथ ही चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट के बाद, सुबह सात बज के तैंतीस मिनट के बाद चंद्रमा राहु के आर्द्रा नक्षत्र में चले जाएंगे। राहु आपके बारहवें में बैठे हुए हैं, राहु शुक्र के नक्षत्र में है। व्यापार से बहुत ज़्यादा लाभ की स्थितियां नहीं हैं, लेकिन फिर भी विदेश के व्यापार से आपको लाभ होने की संभावनाएं प्रबल हैं। दाम्पत्य जीवन से थोड़े तनाव रहेंगे आपको। बृहस्पति देव आपके एकादश में बैठे हुए हैं, जो काफ़ी सेविंग प्लानेट है आपके। बृहस्पति शनि के ही नक्षत्र में है और शनि भाग भाव में बैठे हुए हैं, तो भाग्य भी आपका प्रबल रहेगा। शनि की तीसरी दृष्टि बृहस्पति पर पड़ रही है। काफ़ी धार्मिक मूड में रहेंगे आप। काफ़ी मेहनत करने के बाद इनकम की संभावनाएं हैं। केतु, सूर्य और बुध आपके बैठे हुए हैं छठे स्थान पर। कर्ज लेने की परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती है। जो व्यक्ति सर्जन है उनके के लिए समय अच्छा है। जो व्यक्ति वकील हैं उनके के लिए समय अच्छा है। जो व्यक्ति दवा के व्यापारी हैं समय आपका काफ़ी मध्यम है। जो व्यक्ति प्रशासन में है उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो सकता है। जो व्यक्ति बेरोजगार हैं किस्मत उनके साथ दे सकते हैं और रोजगार मिलने की संभावनाएं प्रबल हो सकती है। पैटर्नल प्रॉपर्टी से आपको लाभ होने की संभावनाएं हो सकती हैं। हालांकि काफ़ी रोमांटिक मूड में आप रहेंगे।
लेकिन जो व्यक्ति कॉस्मेटिक के व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति सिंगर हैं, जो व्यक्ति होटल का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति आर्टिफिशियल ज्वेलरी का व्यापार करते हैं, उनके के लिए काफ़ी अच्छा समय है। जो व्यक्ति सरकार से लाइजनिंग का काम करते हैं, इंश्योरेंस सेक्टर में काम करते हैं, उनके के लिए भी समय अच्छा है। दवा के व्यापारी के लिए समय मध्यम ही है। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय कहीं से बहुत अच्छा नहीं है। हर तरफ से सावधान रहें। लेकिन कॉस्मेटिक के व्यापारी को विशेष करके विदेश से लाभ होने की संभावनाएं हैं। जो व्यक्ति फिल्मों में काम करते हैं उनके के लिए हॉलीवुड से लाभ हो सकता है। हॉलीवुड से आपको काम मिलने की संभावनाएं ज़्यादा प्रबल है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, मन थोड़ा सा बेचैन रहेगा आपका। धर्म के प्रति भी थोड़े से विश्वास उठेंगे आपके। किसी से झंझट लड़ाई हो सकता है, बड़े बुजुर्गों से झंझट लड़ाई हो सकता है। जो व्यक्ति टीचिंग के क्षेत्र में है, जो व्यक्ति स्टूडेंट हैं, उन्हें भी थोड़े से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तीन बज के पाँच मिनट से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक, तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, बहुत सारे लोग इस समय विदेश जा सकते हैं। विदेश से आपको अच्छे समाचार सुनने को मिल सकते हैं। भाग्य आपका प्रबल रहेगा, खर्च की अधिकता रहेगी, खर्च से थोड़े परेशानी हो सकते हैं आपको, लेकिन विदेश के लिए अच्छा समय है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय जो एजुकेशन सेक्टर में है उनके के लिए अच्छे समाचार सुनने को मिलेंगे। जो व्यक्ति स्टेशनरी का व्यापार करते हैं, किताब कॉपी का व्यापार करते हैं, उनके के लिए भी अच्छा समय है। जो व्यक्ति बैंक से लोन लेना चाहते हैं उनके के लिए अच्छी सूचनाएं मिलने का समय हो सकता है। तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा दिन नहीं है, साधारण दिन है। काफ़ी समझदारी से काम करें। कोई भी काम करने के पहले पचास बार सोच लें। नए प्रॉपर्टी में आज के दिन किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए उपयुक्त नहीं होगा। हालांकि जो जमीन जायदाद का काम करते हैं, जो भवन को खरीदते हैं, बेचते हैं, फ्लैट का बिजनेस करते हैं, उनके के लिए समय अच्छा है। जो व्यक्ति वकील हैं उनके के लिए समय अच्छा है। आज के दिन आप हनुमान चालीसा का जरूर पाठ करें, साथ ही साथ शनि के इस मंत्र का जाप करें। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। काफी लाभ मिलेगा। और आज के दिन किसी भी गरीब को, लूल्हे लंगड़े को, विशेष करके आज के दिन जो व्यक्ति बिल्कुल ही असहाय हैं उन्हें कुछ सहायता प्रदान करें। साथ में अपने पुरोहित को एक काला छाता भेंट करें, काफी लाभ होगा आपको। दिन आपका शुभ हो। mithun Rashi, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आप ही की राशि पर, मंगल की युक्ति में बैठे हुए हैं। चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट तक मंगल के ही नक्षत्र में रहेंगे। सात बज के तैंतीस मिनट सुबह के बाद चंद्रमा चले जाएंगे राहु के नक्षत्र में, तो समय आपका ज़्यादा अच्छा आ जाएगा। इनकम के सोर्स प्रबल होंगे। इनकम के मामले में नैतिक हो या अनैतिक हो, हर काम के लिए आप अग्रसर ज़्यादा रहेंगे। मंगल बैठे हुए हैं आपके लग्न में चंद्रमा के साथ, थोड़े से ब्लड प्रेशर पर आप ध्यान देंगे। पैटर्नल प्रॉपर्टी से लाभ होगा, जमीन जायदाद से आपको काफ़ी लाभ होगा, लेकिन वाहन बिल्कुल सावधानी से चलावें। वाहन चलाने में किसी भी तरह का जोखिम न उठावें तो ज़्यादा अच्छा है। जो व्यक्ति वकील हैं, एडवोकेट हैं, अचानक सफलता आपको मिल सकती है, परंतु दिन बहुत अच्छा नहीं है आपका। थोड़े गुस्से में रहेंगे, थोड़े ब्लड प्रेशर आपके बढ़े हुए रहेंगे, जिसके कारण आपको काफ़ी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। सूर्य केतु बुध आपके पंचम स्थान में बैठे हुए हैं। संतान से काफ़ी लाभ मिलेगा। संतान को बाहर जाने के भी प्रोग्राम बन सकते हैं। जो व्यक्ति विशेष करके प्रशासन में है उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, दवा के विक्रेता हैं, जो व्यक्ति जमीन जायदाद के विक्रेता हैं, उनके लिए भी समय काफ़ी अच्छा है। खर्च की काफ़ी अधिकता रहेगी आप में, खर्च की अधिकता से थोड़े से परेशानी होंगे आपको। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय आपके लिए धन कमाने के लिए काफ़ी अच्छा है।
पैसे की अच्छी स्थिति बनेगी। महिलाओं से भी आपको लाभ होने की स्थिति है। जो व्यक्ति होटल के व्यापारी हैं, जो व्यक्ति कॉस्मेटिक के व्यापारी हैं, जो व्यक्ति विशेष करके आर्टिफिशियल ज्वेलरी के व्यापारी हैं, रेडीमेड गारमेंट के व्यापारी हैं, उन्हें आज अच्छा लाभ होने की संभावनाएं प्रबल हैं। मंगल लग्न में बैठे हुए हैं। मंगल आपकी कुंडली में अपने ही नक्षत्र में, मृगशिरा नक्षत्र में है। मंगल आपके आय भाव के स्वामी हैं। जमीन जायदाद के कारोबारी को काफ़ी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति इलेक्ट्रिक का कारोबार करते हैं, जो व्यक्ति लकड़ी उद्योग से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति फर्नीचर उद्योग से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति लिक्विड बेस काम करते हैं, उन्हें भी काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। शिपिंग के व्यापारी को आज काफ़ी लाभ मिलेगा। टूर एंड ट्रेवल का जो व्यापार करते हैं, काम करते हैं, उन्हें भी काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। जो इंश्योरेंस सेक्टर में है, गवर्नमेंट से लाइजनिंग का काम करते हैं, जो योग गुरु हैं, जो व्यक्ति धर्म गुरु हैं, आपको काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं प्रबल हैं। जो व्यक्ति ऑटोमोबाइल में है, जो व्यक्ति लुब्रिकेंट का काम करते हैं, उनके लिए समय अच्छा नहीं है। ले, लेकिन जो व्यक्ति खनिज पदार्थ का खुदाई करके निकालते हैं, उनके लिए समय अच्छा है। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय काफ़ी अच्छा समय है, हर तरफ से आपको लाभ होगा। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट से लेके तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय कर्म के क्षेत्र काफ़ी बढ़े हुए रहेंगे। इस समय आपको थोड़े से अपने से बड़े बुजुर्गों से थोड़े से झंझट हो सकते हैं, नैतिक मतभेद हो सकता है, तो थोड़े से संभल के इस समय काम करें। किसी भी तरह का इस समय कुछ झंझट लड़ाई, जुडिशियल प्रॉब्लम होने की भी संभावनाएं प्रबल हैं आपके, तो थोड़े संभल के काम करने की ज़रूरत है इस समय आपको। काम में भी नुकसान हो सकता है आपको, गुस्से में ज़्यादा रहेंगे तो काम में बेहद ही नुकसान होगा, तो संभल के काम करें, अपने से बुजुर्गों से झंझट लड़ाई ना करें। जो व्यक्ति स्टूडेंट हैं, युवा हैं, शिक्षकों से झंझट लड़ाई इस समय न करें तो ज़्यादा अच्छा है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय अचानक धन लाभ होने का समय है आपका, लेकिन कुछ गलत काम की ओर भी आप अग्रसर हो सकते हैं। तो आपको सोचना है कि कौन सा काम सही है, कौन सा काम गलत है। गलत काम की ओर न जाएं तो ज़्यादा अच्छा है।
सात बज के उन्नीस मिनट पीएम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पीएम तक का समय, ये समय अच्छा है आपका। विशेष करके जो स्कूल का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति ग्रोसरी का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति विशेष करके चावल दाल का व्यापार करते हैं, गेहूं का व्यापार करते हैं, उनके के लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, उनके के लिए काफ़ी ही अच्छा समय है। लेकिन जो व्यक्ति ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड काम करना चाहते हैं चाहे करते हैं, उनके के लिए समय अच्छा नहीं है। आज के दिन आप सुंदरकांड का पाठ जरूर करें। सुंदरकांड का पाठ करने के बाद आप इस मंत्र का जाप जरूर करें। ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः। ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः। शनि मंदिर में सरसों का तेल का दीपक जलावें और वहीं पर बैठकर 108 बार ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः का जाप करें, काफी लाभ होगा। दिन आपका शुभ हो। कर्क राशि, चंद्रदेव आपके 12वें भाव में बैठे हुए हैं, मिथुन राशि में चंद्रमा मंगल के साथ बैठे हुए हैं। दिन बहुत अच्छा नहीं है आपका। किसी भी तरह का यात्रा करना जोखिमपूर्ण हो सकता है, तो यात्रा आप न करें। जो व्यक्ति रियल एस्टेट में काम करते हैं, जमीन जायदाद का काम करते हैं, थोड़े से सावधानी से काम करें, आपको नुकसान होने की संभावनाएं ज़्यादा प्रबल हैं। जो व्यक्ति इलेक्ट्रिक का काम करते हैं, जो व्यक्ति लकड़ी उद्योग से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति फर्नीचर का काम करते हैं, उनके लिए भी समय अच्छा नहीं है। मन काफ़ी आपका सुस्त रहेगा। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। सर्दी खांसी का प्रकोप ज़्यादा हो सकता है, फेफड़े में थोड़े से प्रॉब्लम हो सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकते हैं, तो स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अधिक टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान दें। सूर्य, केतु और बुध आपके बैठे हुए हैं चतुर्थ स्थान पर। राहु की दृष्टि है, राहु दसम में बैठे हुए हैं, राहु शुक्र के ही नक्षत्र में है, शुक्र पंचम में बैठे हुए हैं। तो कार्य क्षेत्र आपके अच्छे रहेंगे। विशेष करके उन व्यक्तियों के लिए कार्य क्षेत्र ज़्यादा अच्छा रहेगा जो व्यक्ति मीडिया से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति फिल्मों से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति केमिकल व्यापार से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति मुर्गी पालन से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति बकरी पालन से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति मछली पालन से जुड़े हुए हैं, उनके के लिए समय काफ़ी अच्छा है।
आज के दिन महिलाओं से भी आपको काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं प्रबल हैं, लेकिन जो व्यक्ति पहले से हृदय रोगी हैं वो थोड़े से संभल के आज के दिन रहेंगे, संभल के काम करेंगे, खान पीन पर ज़्यादा, खाने पीने पर ज़्यादा ध्यान देंगे तो ज़्यादा उचित होगा। भाग भाव में बृहस्पति आपके भाग को तो बढ़ा रहे हैं, पराक्रम को भी बढ़ा रहे हैं। बृहस्पति शनि के नक्षत्र में है। पार्टनरशिप के व्यापार से आपको काफ़ी लाभ होगा, भाग्य काफ़ी प्रबल रहेगा आपका। जो व्यक्ति ऑटोमोबाइल्स का काम करते हैं, जो व्यक्ति ट्रांसपोर्टिंग का काम करते हैं, जो व्यक्ति लुब्रिकेंट का काम करते हैं, उनके लिए समय अच्छा है। आज के दिन किसी भी तरह का यात्रा करना आपके लिए थोड़ा सा तकलीफ देह हो सकता है। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय कर्म के क्षेत्र के लिए काफ़ी अच्छा समय है आपका। दिमाग भी आपके काफ़ी तेज रहेंगे, काम में सफलता मिलेगी आपको। तो ये समय आपके लिए कार्य क्षेत्र के लिए बहुत ही शानदार समय है, लेकिन आलस्य आपको काफ़ी परेशान कर सकता है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय भी आपके लिए काफ़ी अच्छा है। हालांकि धर्म से थोड़ा सा विश्वास आपका उठा हुआ रहेगा, लेकिन जो व्यक्ति धार्मिक गुरु हैं, जो व्यक्ति इंश्योरेंस सेक्टर में काम करते हैं, जो व्यक्ति मैनेजमेंट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति गवर्नमेंट से लाइजनिंग का काम करते हैं, उनके के लिए ये समय अच्छा है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय जो व्यक्ति हृदय रोगी हैं उनके लिए थोड़ा सा भारी समय है। अपने स्वास्थ्य पर आपको विशेष ध्यान देनी है। इस समय ट्रांसपोर्टिंग के काम वाले को काफ़ी लाभ होगा। जो लोहे का व्यापार करते हैं, जो इंजीनियरिंग सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उन्हें काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं हैं। जो व्यक्ति केमिकल उद्योग से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति मछली पालन से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति मुर्गी पालन से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति बकरी पालन से जुड़े हुए हैं, और इस समय जो व्यक्ति मध निकालते हैं, मधुमक्खी पालन का काम करते हैं, उनके के लिए बेहतर से बेहतर समय है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, जो व्यक्ति स्कूल कॉलेज चलाते हैं थोड़े से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जो व्यक्ति ग्रोसरी का व्यापार करते हैं थोड़े से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन लोहे के व्यापारी को काफ़ी लाभ होगा, इंजीनियरिंग सेक्टर वाले को काफ़ी लाभ होगा। जो व्यक्ति हृदय रोगी हैं सावधानी से काम करें, थोड़ा समय आपके लिए अच्छा नहीं है। जो व्यक्ति सर्जन है, डॉक्टर हैं, दवा का व्यापार करते हैं, उन्हें काफ़ी लाभ होगा। तो कुल मिलाकर कर्क राशि वाले दिन आपका उतना बुरा नहीं है, दिन आपका अच्छा है। आप कार्य क्षेत्र में लगे रहें, काफ़ी आपको लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। आज के दिन आप शिवालय जाएं, शिवलिंग पर जल के साथ काला तिल और काला गुड़ से बना हुआ कोई भी मिठाई भोग में लगावें और वहीं बैठकर आप ओम नमः शिवाय शिवाय नमः नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय शिवाय नमः नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय शिवाय नमः नमः शिवाय का जाप करें। साथ ही साथ आज के दिन आप हनुमान मंदिर में भी सुंदरकांड या हनुमान चालीसा का तीन बार पाठ करें और जाप करें। ओम हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः, ओम हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः। काफी लाभ होगा। आज के दिन किसी भी अंधे स्कूल में आप भोजन का वितरण जरूर करें, मिठाई का वितरण जरूर करें, पैकेट में ही मिठाई दें, अपने हाथ से दें, आपको काफी लाभ होगा। दिन आपका शुभ हो। Sinh Rashi, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आपके एकादश स्थान पर, मंगल के साथ शानदार लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं। चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है, मंगल मृगशिरा नक्षत्र यानी अपने ही नक्षत्र में है। तो आज के दिन आप कोई भी काम करने को तैयार हो जाएंगे। आप ये नहीं देखेंगे कि कौन सा काम नैतिक है, कौन सा काम अनैतिक है। पराक्रम आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा। प्रशासन से आपको काफी लाभ मिलने वाले हैं। जो व्यक्ति एडवोकेट हैं, वकील हैं, उनके के लिए काफी लाभ का समय है। खर्च की काफी अधिकता रहेगी। नए मकान, नए गाड़ी खरीदने की प्लानिंग आप बना सकते हैं। बृहस्पति देव आपके अष्टम में बैठे हुए हैं। बृहस्पति देव की आपकी पंचम दृष्टि पड़ रही है बारहवें भाव पर, तो खर्च की कटौती करना चाहेंगे लेकिन खर्च में कटौती नहीं कर पाएंगे। घर के लिए काफी साजो सज्जा का सामान आप परचेज कर सकते हैं।
आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय भाग्य काफ़ी प्रबल रहेगा आपका और महिलाओं से आपको काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं प्रबल हैं। ये समय आपके लिए काफ़ी अच्छा समय है, बुरा समय नहीं है। जमीन जायदाद का कारोबारी को काफ़ी इस समय लाभ होगा, किसी भी तरह से उन्हें लाभ होगा। केवल एक चीज़ का ध्यान रखें कि न किसी को गलत ज़मीन बेचें, न किसी से गलत ज़मीन खरीदें। अभी तो काफ़ी लाभ हो जाएगा आपको, लेकिन बाद में काफ़ी नुकसान होंगे आपको। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय थोड़े से स्वास्थ्य के लिए अच्छा समय नहीं है। मन भी काफ़ी बेचैन रहेंगे आपको। जो धर्म गुरु हैं, योग गुरु हैं, उनके के लिए भी अच्छा समय नहीं है। बेचैनी का आलम ज़्यादा रहेगा, पेट में थोड़े से इन्फेक्शन होने की संभावनाएं प्रबल हैं। अचानक धन का योग आपको इस समय प्राप्त हो सकता है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय कर्म के क्षेत्र के लिए काफ़ी अच्छा समय है। जो व्यक्ति लेबर टाइप के काम करते हैं उनके के लिए काफ़ी अच्छा समय है। जो लेबर से काम कराते हैं उनके के लिए भी अच्छा समय है। जो व्यक्ति कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं उनके के लिए भी काफ़ी अच्छा समय है। इस समय थोड़े से लोन लेने की आपको ज़रूरत महसूस होगी और आप लोन ले सकते हैं। इस समय शत्रुओं को आप परास्त करेंगे। थोड़े से मन सुस्त रह सकते हैं आपके, लेकिन कुल मिला के ये समय काफ़ी अच्छा है। सात बज के उन्नीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय विदेशों से आपको कुछ लाभ मिल सकता है, पड़ोसी देश से कुछ लाभ मिल सकता है, पड़ोसियों से भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी। जो व्यक्ति सर्जन है उनके के लिए बेहतरीन समय है। जो व्यक्ति मेडिसिन का कारोबार करते हैं उनके के लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा समय है। ये समय लाभ का समय है। जो व्यक्ति ग्रोसरी का व्यापार करते हैं, जो व्यक्ति ऑटोमोबाइल से जुड़े हुए काम करते हैं, आज उनके के लिए थोड़ा सा समय मध्यम रहेगा। तो कुल मिलाकर सिंह राशि वाले समय आपका अच्छा है। आज के दिन सूरज को जल चढ़ावें, जल में थोड़े से गुड़ और चावल डालें और ओम घृणीय सूर्याय नमः, ओम घृणीय सूर्याय नमः, ओम घृणीय सूर्याय नमः का जाप करते हुए सूरज को जल चढ़ावें।
साथ ही साथ गायत्री मंत्र का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ आज के दिन आप जरूर करें और शनि के इस मंत्र का जाप करें। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। शाम को शमी के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक जलावें और ओम प्राम प्रीम प्रौम स शनिचराय नमः या वहीं पर आसन लगाकर हनुमान चालीसा का ग्यारह बार पाठ करें, काफी लाभ होगा। दिन आपका शुभ हो। कन्या राशि, चंद्रमा आपके दसम स्थान में बैठे हुए हैं, साथ में मंगल बैठ के शानदार लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं। मंगल मंगल के ही नक्षत्र में है। चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट एम के बाद राहु के नक्षत्र में चले जाएंगे। राहु आपके अष्टम स्थान में बैठे हुए हैं। राहु शुक्र के नक्षत्र में, शुक्र तृतीय में बैठे हुए हैं। विदेशों से काफी लाभ होगा जो व्यक्ति विदेश से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। अचानक धन का लाभ होने की काफी संभावनाएं हैं। कुछ लॉटरियां निकल जाने की संभावनाएं हैं। जो काम होंगे अचानक होंगे और काफी अच्छे होंगे। बृहस्पति देव आपके सप्तम स्थान में रेट्रोगेट होकर बैठे हुए हैं। बृहस्पति शनि के नक्षत्र में हैं। शनि आपके पंचम में बैठे हुए हैं। बृहस्पति देव आपके मान सम्मान को बढ़ा रहे हैं। जो व्यक्ति युवा हैं, युवती हैं, आज के दिन खुद से शादी ब्याह कर सकते हैं, लव मैरिज कर सकते हैं। जो बहुत दिन से वेट कर रहे थे शादी का, वो आज के दिन शादी ब्याह कर सकते हैं। सूर्य, बुध, केतु आपके द्वितीय स्थान में बैठे हुए हैं। थोड़े से पैटर्नल प्रॉपर्टी में नुकसान की संभावनाएं हैं, लेकिन अपनी प्रॉपर्टी आप बना सकते हैं। वाणी काफ़ी डिप्लोमेटिक वाणी आपकी रहेगी। कभी आदेश देने वाली भी वाणी बहुत ज़्यादा हो जाएंगी आपकी। काफ़ी बुद्धिमान रहेंगे। स्कूल के व्यापारी को जो एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो रिसर्च सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं, उन्हें काफ़ी लाभ होगा। हालांकि जो स्टूडेंट हैं, आज के दिन पढ़ने लिखने में उनका मन नहीं लगेगा, बेचैनी उनको ज़्यादा रहेगी और काफ़ी सुस्ती में रहेंगे। पढ़ाई लिखाई में भी काफ़ी उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहने वाली है। मंगल अपनी सप्तम दृष्टि से आपके चतुर्थ स्थान को देख रहे हैं। जमीन जायदाद मकान से आपको लाभ होने की संभावनाएं प्रबल हैं। मंगल आठवीं दृष्टि से आपके पंचम स्थान को देख रहे हैं। संतान के प्रति थोड़ी सी संवेदनशील आपको रहना पड़ेगा। संतान को थोड़ी चोट वगैरह लगने की संभावनाएं प्रबल हो जाएंगी।
आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय बहुत अच्छा नहीं है आपका। थोड़े से परेशानी में रहेंगे, थोड़े से आपका मन बिखरा बिखरा रहेगा, थोड़ी सी बेचैनी का आलम ज़्यादा रहेंगे आपको, थोड़े से नुकसान होने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। लेकिन जो विदेश से विशेष करके कॉस्मेटिक का काम करते हैं, कपड़ों का काम करते हैं, रेडीमेड गारमेंट्स का काम करते हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा समय है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय व्यापार में थोड़े से नुकसान का समय हो जाएगा। जो व्यापारी हैं उन्हें थोड़े से नुकसान का समय होगा। जो व्यक्ति धर्मगुरु हैं, जो व्यक्ति टीचर हैं, जो व्यक्ति इंश्योरेंस सेक्टर में काम करते हैं, थोड़े से नुकसान का समय आपको ज़्यादा प्रबल होगा। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, संतान के प्रति थोड़ा सा ध्यान आपको ज़्यादा लगाना है इस समय। विशेष करके कन्या संतान पर थोड़ा सा ध्यान देना है। उनके स्वास्थ्य थोड़े से अच्छे नहीं रह सकते हैं, जिससे थोड़ी सी आपको परेशानी हो सकती है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय एजुकेशन सेक्टर वाले को अचानक लाभ होगा। जो व्यक्ति व्यापार करते हैं, ग्रोसरी का व्यापार करते हैं, दाल चावल का व्यापार करते हैं, उनके के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति विदेशों से काम करते हैं, चाहे जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, विदेश जाते हैं, उनके के लिए समय अच्छा है। विदेश जाने का प्रबल योग है। जो व्यक्ति सर्जन है उनको काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं हैं। अच्छे से अच्छे ऑपरेशन को, बुरे से बुरे ऑपरेशन को आप काफ़ी सफलतापूर्वक कर पाएंगे। दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति एडवोकेट हैं, वकील हैं, उनके लिए पूरा का पूरा दिन काफ़ी अच्छा है, आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। आज के दिन आप शनिवार है, हनुमान चालीसा का कम से कम तीन बार पाठ करें। साथ ही साथ इस मंत्र का जाप करें, हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः, हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः, हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः। पूरे दिन राहु के नक्षत्र रहेंगे। दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें आप। शर्वाबाधा प्रसन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम त्वयं कार्यम अस्मद्वैरी विनाशनम। शर्वाबाधा प्रसन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम त्वयं कार्यम अस्मद्वैरी विनाशनम। यह मंत्र आपको काफी राहत देगा। दिन आपका शुभ हो। तुला राशि, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आपके भाग्य भाव में, मंगल के साथ शानदार लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं। मंगल अपने ही नक्षत्र में है, मृगशिरा नक्षत्र में। चंद्रमा मिथुन राशि में बैठे हुए हैं। सात बज के तैंतीस मिनट तक चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में ही रहेंगे, मंगल के ही नक्षत्र में। थोड़े से गुस्से का प्रकोप इस समय ज़्यादा हो सकता है। सात बज के तैंतीस मिनट ए एम के बाद चंद्रमा चले जाएंगे राहु के नक्षत्र में। राहु आपके सप्तम स्थान में बैठे हुए हैं। व्यापार से आपको काफ़ी लाभ की स्थिति बना रहे हैं। विदेश जाने की भी स्थिति को काफ़ी प्रबल कर रहे हैं। यात्रा का योग काफ़ी प्रबल कर रहे हैं। भाग्य किस्मत इतना आपका साथ देगा, भाग्य किस्मत से आपको काफ़ी पैसे मिलने की संभावनाएं हैं। प्रमोशन आपके होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा प्रबल हैं। थोड़े से आप ज़्यादा एग्रेसिव आज के दिन रहेंगे, लेकिन अंदर से थोड़े से फियर रहेगा आपको, अंदर से थोड़े से डर समाया हुआ रहेगा। आज के दिन किसी को भी ज़्यादा से ज़्यादा आदेश दे सकते हैं आप। मान प्रतिष्ठा आपका काफ़ी बढ़ा हुआ रहेगा, काफ़ी बुद्धिमान रहेंगे। माता से भी आज के दिन आपको लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। कुछ कर्ज लेने की संभावना आपकी प्रबल होंगी, लेकिन किस्मत आज आपके साथ रहेगा। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय व्यापार से आपको काफ़ी लाभ होगा, काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे। लेकिन पार्टनरशिप के व्यापार में पार्टनर आपसे थोड़े से धोखाधड़ी कर सकते हैं, तो पार्टनर के पर विशेष ध्यान रखें आप। अपने कार्य क्षेत्र में विशेष ध्यान रखें, अपने व्यापार में विशेष ध्यान रखें। जो व्यक्ति मुर्गी पालन करते हैं, बकरी पालन करते हैं, मछली पालन करते हैं, जो व्यक्ति केमिकल उद्योग से जुड़े हुए हैं, चर्म उद्योग से जुड़े हुए हैं, जूते चप्पल के उद्योग से जुड़े हुए हैं, उन्हें काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं हैं। जो व्यक्ति वकील हैं, आज का पूरा का पूरा दिन आपके लिए बड़ा ही सुंदर है। किस्मत आपके साथ रहेगा, जीत आपकी ही होगी। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेकर ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय थोड़े से पार्टनर से बच के रहना है। पार्टनर पर विशेष निगाहें रखनी है। पार्टनर से थोड़े से आपको मनमुटाव होने की संभावनाएं हैं। अगर आपके पार्टनर विशेष करके कोई महिलाएं हैं तो ज़्यादा मनमुटाव हो सकता है आपको। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय बहुत अच्छा समय नहीं है आपका, लेकिन बैंक से जिन्होंने कर्ज के लिए अप्लाई किया है उन्हें कर्ज मिल सकता है।
थोड़े से इस समय ध्यान देने का समय है, कर्ज देने का समय नहीं है। अगर बैंकिंग से कर्ज मिलता है तो आप कर्ज ले सकते हैं, लेकिन आपको इस समय थोड़ा ज़्यादा ध्यान में रहने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा, अपने से बड़ों से कुछ नैतिक मतभेद भी हो सकते हैं, झंझट लड़ाई भी हो सकता है, किसी महिलाओं से भी झंझट लड़ाई हो सकता है, तो थोड़े से सावधानी बरतने की ज़रूरत है आपको इस समय। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय थोड़े से माता के लिए अच्छा समय नहीं होगा, लेकिन जमीन जायदाद से इस समय आपको लाभ हो सकती है। नए वाहन का भी प्रोग्राम बना सकते हैं, नए घर भी ले सकते हैं आप। जो व्यक्ति विशेष करके लोहे के उद्योग से जुड़े हुए हैं, खनिज पदार्थ के उद्योग से जुड़े हुए हैं, लेबर सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उनके के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय व्यापार में काफ़ी आपको लाभ हो सकता है। ग्रोसरी के व्यापार से काफ़ी लाभ हो सकता है आपको। जो व्यक्ति किताब कॉपी का काम करते हैं, स्टेशनरी का काम करते हैं, उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। तो कुल मिलाकर तुला राशि वाले दिन आपका बुरा नहीं है। भाग दौड़ की स्थिति ज़्यादा रहेगी, जिससे थकावट आपको ज़्यादा होगा। फिल्मों में काम करने वाले गायक गायिका को आज के दिन काफ़ी लाभ हो सकता है। आज के दिन आप, शनिवार का दिन है, आज के दिन आप सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं तो करें, नहीं तो हनुमान चालीसा का ग्यारह बार पाठ जरूर करें। साथ ही साथ आप आज के दिन इस मंत्र का जाप जरूर करें। क्रीं कृष्णाय नमः, क्रीं कृष्णाय नमः, क्रीं कृष्णाय नमः, क्रीं कृष्णाय नमः। पूरे दिन चंद्रमा राहु के नक्षत्र में रहेंगे। थोड़े से परेशानी आपको हो सकती है, तो राहु के मंत्रों का जरूर जाप करें। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह रावे नमः, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह रावे नमः। शाम को सम्मी के पेड़ के नीचे एक चौमुखा दीपक जलावें और आज के दिन गरीबों को काफ़ी मदद करें। जो लूले लंगड़े हैं उन्हें मिष्टान का मिस, मिठाई का भोजन, मिठाई जरूर प्रदान करें, काफ़ी आपको लाभ होगा। दिन आपका शुभ हो। Vrischik Rashi, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आपके अष्टम स्थान पर, मंगल के साथ बैठे हुए हैं। चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट तक मंगल के ही नक्षत्र में रहेंगे। सात बज के तैंतीस मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे राहु के नक्षत्र में, आर्द्रा नक्षत्र में। तो आज के दिन हर काम संभल के करने की जरूरत है आपको। स्वास्थ्य में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, छोटे मोटे घटना दुर्घटना का योग है।
तो सावधानी न हटावें, वाहन सावधानी से चलावें, अग्नि से दूर रहें आप, इलेक्ट्रिसिटी से दूर रहें आप, किचन में आप न जाएं, अग्नि से दूर रहें, बहती गंगा में न नहाएं, बहते पानी में न नहाएं, उसके लिए समय अच्छा नहीं है। आज के दिन किसी भी तरह का यात्रा करना थोड़ा सा जोखिमपूर्ण हो सकता है, तो यात्रा को थोड़े से अवॉइड करें। हालांकि काफ़ी रोमांटिक मूड में रहेंगे, शुक्र लग्न में बैठे हुए हैं, काम भावना की भी स्थिति आपकी ज़्यादा बनेगी, तो अपने आप पे संयम रखें। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेके ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय बहुत अच्छा नहीं है आपका। कर्ज लेने की स्थिति में आ सकते हैं, लेकिन शत्रुओं का समन होगा, शत्रुओं को आप समन करेंगे। महिलाओं से काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं हैं, महिलाओं से भी आप कर्ज ले सकते हैं और उससे आपको काफ़ी लाभ होगा। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय जो व्यक्ति बेरोजगार है आज के दिन रोजगार मिलने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा प्रबल हैं। जो व्यक्ति राइटर हैं, फिल्मों में काम करते हैं, उनके के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति विशेष करके केमिकल उद्योग से जुड़े हुए हैं उनके के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। लोन कर्जे लेने की संभावनाएं बढ़ेंगी। जो व्यक्ति सर्जन है, डॉक्टर हैं, विदेश जाने की संभावना आपकी काफ़ी बढ़ेंगी। जो व्यक्ति एजुकेशन सेक्टर में है, बहुत ज़्यादा फायदा होने की संभावनाएं नहीं है। लेकिन जो स्टूडेंट हैं उनके रिजल्ट्स अच्छे होंगे। हायर एजुकेशन में उनका एडमिशन बहुत ही आराम से होगा। अच्छे कॉलेज में एडमिशन होने की संभावना आपकी बहुत ज़्यादा प्रबल है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय जो व्यक्ति एडवोकेट हैं उनके के लिए अच्छा समय नहीं है। अत्यधिक पराक्रमी रहेंगे आप, लेकिन अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलने की संभावना बहुत कम है। जो व्यक्ति विशेष करके रियल एस्टेट में काम करते हैं, जमीन जायदाद खरीदते हैं, जमीन जायदाद बेचते हैं, जो व्यक्ति अग्नि उद्योग से जुड़े हुए हैं, इलेक्ट्रिसिटी के व्यापार से जुड़े हुए हैं, उनके के लिए भी समय अच्छा नहीं है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय अत्यधिक खर्च का समय रहेगा। बिना मतलब के भी आप खर्च कर सकते हैं। जो व्यक्ति एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं उनको अच्छे समाचार सुनने को नहीं मिलेंगे। जो व्यक्ति विदेश जाना चाहते हैं उनके के लिए काफ़ी अच्छा समय है ये।
तो उनके के लिए अच्छा समय है। तो कुल मिला के देखें तो वृश्चिक राशि वाले आपके लिए समय बहुत अच्छा नहीं है, फिर भी आप काफ़ी मस्त रहेंगे, रोमांटिक मूड में रहेंगे। आज के दिन आप सुंदर कांड का पाठ तो जरूर ही करें। सुंदरकांड के पाठ करने के बाद कम से कम 21 बार ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः का जाप करें। संध्या के वक्त शमी के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक जलावे और इस मंत्र का जाप करें। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। ओम शनिचराय विदेही छाया पुत्राय धीमहि तन्नो मंद प्रचोदयात्। कम से कम कम से कम 108 बार करें, नहीं तो 21 बार भी कर सकते हैं, 51 बार भी कर सकते हैं। काफी लाभ होगा आपको। दिन आपका शुभ हो। धनु राशि, चंद्रदेव आपके मिथुन राशि में बैठे हुए हैं, जो आपके सप्तम भाव की राशि है। चंद्रमा सात बज के तैंतीस मिनट तक अपने ही नक्षत्र में मृगशिरा में रहेंगे। सात बज के तैंतीस मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे आद्रा नक्षत्र में, जिसके स्वामी राहु हैं और राहु पंचम में बैठे हुए हैं। चंद्रमा मंगल के साथ शानदार लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं, लेकिन थोड़े से ब्लड प्रेशर आपके बढ़े हुए रहेंगे, थोड़े से गुस्से का प्रकोप रहेगा। जमीन जायदाद से आज आपको काफ़ी लाभ होने की स्थिति बनती है। जो व्यक्ति स्कूल का व्यापार करते हैं, एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, जो मेडिसिन उद्योग चलाते हैं, जो कंस्ट्रक्शन कंपनी का काम करते हैं, उनके के लिए समय बहुत ही अच्छा है। आज के दिन बहुत सारे युवा युवती इंटरकास्ट मैरिज कर सकते हैं। थोड़े से गुस्से की अधिकता रहेगी, लेकिन समय आपका बहुत ही बेहतर है। धनु राशि वाले जो व्यक्ति वकील हैं, एडवोकेट हैं, आज आपके लिए काफ़ी लाभ का समय है। काफ़ी लाभ होने की स्थिति में आप हैं। शनि की साढ़ेसाती भी आपकी खत्म होने की स्थिति में आ गई है। 17 जनवरी 2023 को शनि आपका शनि की साढ़ेसाती खत्म हो जाएगी। समय काफ़ी अच्छा आया हुआ है आपका। आठ बज के पैंतीस मिनट से लेकर ग्यारह बज के बत्तीस मिनट तक का समय हर तरह का नैतिक हो या अनैतिक हो कार्य करने में आप अग्रसर हो जाएंगे। जो व्यक्ति विशेष करके डॉक्टर है, जो व्यक्ति खनिज पदार्थ का काम करते हैं, उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति सर्जन है, विदेश भी जा सकते हैं। यहाँ भी काम की काफ़ी अधिकता रहेगी, काफ़ी जम के काम करेंगे, सांस लेने की भी फुर्सत आपको नहीं मिलेगी।
जो व्यक्ति विशेष करके कंस्ट्रक्शन कंपनी में काम करते हैं, कुछ उलट फेर आप कर सकते हैं। जो व्यक्ति प्रशासन में है, थोड़े से सावधानी होकर काम करेंगे। हर अनैतिक काम से आप दूर रहें तो ज़्यादा अच्छा है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय काफ़ी लाभदायक समय है। संतान से आपको काफ़ी लाभ मिलने का उम्मीदें हैं, लेकिन संतान से थोड़े से नैतिक मतभेद भी आपको हो सकते हैं। जो व्यक्ति टीचिंग क्षेत्र में है, उनके के लिए अच्छा समय है। जो व्यक्ति स्टूडेंट विदेश जाना चाहते हैं, उनके के लिए भी अच्छा समय है। टीचर से आपके मतभेद होने की संभावनाएं ज़्यादा प्रबल रहेंगी। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय पैटर्नल प्रॉपर्टी के लिए बहुत ही शानदार समय है। हर तरफ से आप पैटर्नल प्रॉपर्टी के लिए काफ़ी सक्षम होंगे। जो व्यक्ति लेबर युक्त काम करते हैं, जो व्यक्ति कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, उनको काफ़ी लाभदायक समय होगा। जो व्यक्ति बकरी पालन, मुर्गी पालन का काम करते हैं, जो व्यक्ति शिपिंग उद्योग से जुड़े हुए हैं, जो व्यक्ति लिक्विड उद्योग से जुड़े हुए हैं, उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति होटल उद्योग से जुड़े हुए हैं, रेडीमेड गारमेंट से जुड़े हुए हैं, उनके लिए समय अच्छा नहीं है। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये काफ़ी लाभप्रद समय है आपका। हर तरफ से आप लाभ कमा सकते हैं, चाहे लीगल हो चाहे इलीगल हो, इसकी परवाह आप नहीं करेंगे। स्कूल व्यापारी को काफ़ी लाभ होगा, कंस्ट्रक्शन के व्यापारी को काफ़ी लाभ होगा, सर्जन को काफ़ी लाभ होगा। तो ये समय आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छा है। नैतिक दृष्टिकोण का जहाँ तक सवाल है, ये आप पे डिपेंड करता है। इस समय जो विशेष करके सरकारी तंत्र में हैं, उच्चाधिकारी हैं, हर तरह के अनैतिक काम से आप दूर रहें, वरना आपको थोड़ी सी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो कुल मिलाकर धनु राशि वाले, समय आपका काफ़ी अच्छा है। आज के दिन आप हनुमान चालीसा का कम से कम तीन बार पाठ करें। उपरांत हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः, हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः का जाप करें। दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। मकर राशि, चंद्रदेव आपके छठे स्थान में बैठे हुए हैं, मंगल के साथ बैठे हुए हैं, मिथुन राशि में बैठे हुए हैं। चंद्रमा राहु के नक्षत्र में रहेंगे सात बज के तैंतीस मिनट ए एम के बाद। सात बज के तैंतीस मिनट ए एम के पहले चंद्रमा मंगल के ही नक्षत्र में रहेंगे। राहु आपके कुंडली में बैठे हुए हैं चतुर्थ स्थान पर। माता के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की आपको जरूरत है। जमीन जायदाद को बंधक रख के आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं आज के दिन। शत्रुओं का आप समन कर सकते हैं आज के दिन। जो व्यक्ति पुलिस सेवा में है उनके लिए बेहद ही बेहतरीन समय है। जो व्यक्ति सेना में है उनके लिए भी काफी शानदार समय है। सूर्य, केतु और बुध आपके दसम स्थान में बैठे हुए हैं। जो व्यक्ति प्रशासनिक सेवा में है, डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, उनके लिए बेहतर से बेहतर समय है। जो व्यक्ति फिल्मों में काम करते हैं, गाना गाते हैं, रंगमंच पे काम करते हैं, कला के किसी भी क्षेत्र में, उनके लिए भी अच्छा समय है, काफ़ी धर्मयुक्त समय है। अगल बगल के पड़ोसी देश में आपकी यात्राएं हो सकती हैं। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेकर दस बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय माता के स्वास्थ्य के लिए आपके लिए अच्छा नहीं है। थोड़ा सा माता के स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, लेकिन महिलाओं से इस समय काफ़ी लाभ होने की संभावनाएं बनती है। दाम्पत्य जीवन से थोड़े से तनाव रहने की संभावनाएं बनती हैं इस समय। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय थोड़ा अच्छा समय नहीं है। ये समय काफ़ी अच्छा समय नहीं है। धर्म से भी रुझान आपकी कम होगी। साथ ही साथ इस समय अपने से बड़ों से थोड़े से नैतिक मतभेद, थोड़े से झंझट होने की संभावनाएं हैं। माता से भी थोड़े से प्रॉब्लम होने की संभावनाएं आपके प्रबल रहेंगे। तो ये समय काफ़ी सावधानी भरा समय है। हालांकि आर्थिक दृष्टिकोण से ये समय अच्छा है, नैतिक दृष्टिकोण से ये समय अच्छा नहीं रहेगा। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे आप। लोहे के व्यापारी को, खनिज पदार्थ के व्यापारी को, जो व्यक्ति वकील हैं उनके लिए भी समय अच्छा है, लेकिन स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत रहेगी आपको। शत्रुओं का तो समन होगा, लेकिन काफ़ी झंझट में भी आप इस समय पड़ सकते हैं। कुछ लोगों से झगड़ा लड़ाई भी हो सकता है, जिससे कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आपको हो सकता है। तो थोड़े से संयम से रहें, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाएगा। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय काफ़ी अच्छा है। जो व्यक्ति ग्रोसरी के व्यापारी हैं उन्हें काफ़ी लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। जो व्यक्ति डॉक्टर है, सर्जन है, उन्हें काफ़ी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति विदेश जाना चाहते हैं उनकी मनोकामनाएं पूरी हो सकती है।
तो कुल मिलाकर मकर राशि वाले, शनि की साढ़े भी आपको चल रही है, शनि भी मंगल के नक्षत्र में है, मंगल छठे में बैठे हुए हैं, तो समय उतना बुरा नहीं है। जो व्यक्ति पुलिस में है लाभ होगा, सेना में है उन्हें लाभ होगा, ट्रांसफर पोस्टिंग उनका हो सकता है। आज के दिन आप सुंदर कांड का किसी भी कीमत पर पाठ करें और उसके बाद राहु के मंत्रों का जरूर जाप करें। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह रावे नमः, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह रावे नमः। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। कुंभ राशि, चंद्रदेव बैठे हुए हैं आपके पंचम स्थान पर, शानदार लक्ष्मी भाव में लक्ष्मी योग लगाए हुए हैं। आज का दिन बहुत ही शानदार है आपका, पराक्रम पूरा बढ़ा हुआ रहेगा आपका, हर काम करने को आप तैयार रहेंगे। घर के साजो सज्जा के लिए बहुत तरह के सामान आप परचेज करेंगे। स्त्रियों से भी काफ़ी लाभ होने की संभावना आपकी प्रबल है। कार्य क्षेत्र काफ़ी शानदार रहेगा आपका। जो व्यक्ति वकील हैं उनके के लिए भी काफ़ी अच्छा समय है। संतान से आपको काफ़ी लाभ होने जा रहा है, संतान के रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे होने जा रहे हैं। जमीन जायदाद से भी आपको लाभ होगा। जो व्यक्ति ज्योतिषी हैं उनके मुंह पर सरस्वती का वास होंगे। जो व्यक्ति माननीय न्यायाधीश महोदय हैं उनके के लिए समय बहुत ही अच्छा है। शनि की साढ़ेसाती चल रही है, लेकिन शनि की साढ़ेसाती आपको ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाने वाला है। शनि की साढ़ेसाती आपको लाभ ही पहुंचाएगा भी, लेकिन फिर भी शत्रुओं से सावधान रहें। गुप्त शत्रु आपको ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। पराक्रम आपके काफ़ी आज बढ़े हुए रहेंगे। धार्मिक मूड में भी आप ज़्यादा रहेंगे। जो व्यक्ति कंस्ट्रक्शन कंपनी में काम करते हैं उनकी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। जो व्यक्ति कंस्ट्रक्शन खुद का चलाते हैं कंस्ट्रक्शन कंपनी, वो भी बहुत अच्छी स्थिति में रहेंगे। व्यापार से आपको काफ़ी शानदार लाभ होने जा रहा है। पार्टनरशिप के व्यापार से भी आपको शानदार लाभ होगा। मान सम्मान प्रतिष्ठा की कोई कमी नहीं रहेगी। आठ बज के पैंतीस मिनट ए एम से लेकर ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम तक का समय, ये समय पराक्रम आपके काफ़ी बढ़े हुए रहेंगे। महिलाओं से काफ़ी लाभ होने वाला है आपका। जो व्यक्ति विशेष करके लिविंग रिलेशन में रहते हैं उनके लिए समय अच्छा नहीं है। तो करीब करीब समय ये आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। थोड़े से तनावग्रस्त भी आप रह सकते हैं, लेकिन पराक्रम आपका बढ़ा हुआ रहेगा, सब कुछ अच्छा होगा, कुछ भी बिगड़ने वाला नहीं है। ग्यारह बज के बत्तीस मिनट ए एम से लेकर तीन बज के पाँच मिनट पी एम तक का समय, ये समय थोड़े से पैटर्नल प्रॉपर्टी में कुछ प्रॉब्लम की संभावनाएं प्रबल हैं। इस समय थोड़े से वाणी भी आपकी थोड़ी सी बदल जाएगी। अपनों से थोड़े से मतभेद हो सकते हैं, अपने से बड़ों से मतभेद हो सकते हैं, थोड़े से रिलेटिव से मतभेद हो सकते हैं। लेकिन जो व्यक्ति विशेष करके इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं उनके के लिए समय अच्छा है। तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने वाले के लिए अच्छा समय है। जो टेक्नोलॉजी का इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, जो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर का काम करते हैं, उनके के लिए समय काफ़ी अच्छा है। संचार माध्यम से आपको काफ़ी लाभ मिलने वाला है। तो ये समय बुरा नहीं है, विदेशों से काम करने वाले के लिए काफ़ी अच्छा है। लेकिन किसी भी तरह का झंझट लड़ाई करते हैं तो इस समय जुडिशियल प्रॉब्लम होने की संभावना आप में ज़्यादा लागू होंगे। सात बज के उन्नीस मिनट से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट तक का समय भाग्य काफ़ी प्रबल रहेगा। स्कूल के व्यापार से काफ़ी लाभ मिलेगा, एजुकेशन सेक्टर से काफ़ी लाभ मिलने वाला है आपको। पार्टनरशिप के व्यापार से भी काफ़ी लाभ मिलेगा। काफ़ी सम्मानित रहेंगे, मान सम्मान आपका काफ़ी बढ़ा हुआ रहेगा, काफ़ी बुद्धिमान रहेंगे आप। तो कुल मिलाकर कुंभ राशि वाले, दिन आपका बुरा नहीं है, दिन आपका अच्छा है। आज के दिन सुंदरकांड का पाठ जरूर करें, साथ ही साथ राहु के मंत्रों का जाप जरूर करें। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, या आप दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। शरणागत दीनार्थ परित्राण प्रायणे सर्वशार्ति हरिदेवी नारायणी नमस्तुते। शरणागत दीनार्थ परित्राण प्रायणे सर्वशार्ति हरिदेवी नारायणी नमस्तुते। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। मीन राशि, चंद्रदेव आपके चतुर्थ स्थान में मिथुन राशि में बैठे हुए हैं, साथ में मंगल भी बैठे हुए हैं। माता से आज आपको काफी लाभ होने की स्थिति है। चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है, राहु आपके द्वितीय स्थान में बैठे हुए हैं धन भाव पर। माता से धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। जमीन जायदाद से आज के दिन काफी लाभ होगा। चंद्रमा चतुर्थ स्थान में है, कोई भी यात्रा से अपने आप को दूर रखें। बृहस्पति देव आपके लग्न में बैठे हुए हैं, बृहस्पति देव शनि के नक्षत्र में है, शनि आपके आय भाव में बैठे हुए हैं। जो व्यक्ति तकनीकी क्षेत्र में है उन्हें लाभ होगा, जो व्यक्ति इंजीनियरिंग से क्षेत्र में है लाभ होगा, जो व्यक्ति लोहे के व्यापारी हैं लाभ होगा, जो व्यक्ति खनिज पदार्थ के व्यापारी हैं लाभ होगा।
शुक्रदेव जो आपके अष्टम स्थान के स्वामी हैं, आपके तृतीय स्थान के स्वामी अब भाग्य भाव में बैठे हुए हैं, भाग्य को काफी प्रबल कर रहे हैं शुक्रदेव। शुक्र आपके बृहस्पति के ही नक्षत्र में है और बृहस्पति आपके लग्न में बैठे हुए हैं। तो जो व्यक्ति लेखक हैं, जो व्यक्ति कविता करते हैं, उपन्यास लिखते हैं, जो व्यक्ति विदेशों में कहानी लिखते हैं, जो व्यक्ति विदेश में किताब प्रकाशन के लिए दिए हुए हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा समय है। तीन बज के पाँच मिनट से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक, तीन बज के पाँच मिनट पी एम से लेकर सात बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का समय, ये समय काफ़ी अच्छा है, पूरे दिन का अच्छा समय है, लेकिन थोड़े से मानसिक तनाव में रहेंगे, तकनीकी क्षेत्र में थोड़े से बाधा उत्पन्न हो सकता है, लेकिन लोहे के व्यापारी को काफ़ी लाभ होगा। जो व्यक्ति केमिकल के व्यापारी हैं काफ़ी लाभ होगा। जो व्यक्ति खनिज पदार्थ का काम करते हैं काफ़ी लाभ होगा। सात बज के उन्नीस मिनट पी एम से लेकर ग्यारह बज के छः मिनट पी एम तक का समय, ये समय बहुत अच्छा नहीं है, खास करके जो एजुकेशन क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा नहीं है। थोड़े से आपका मन बेचैन रहेगा, बुद्धि भी सही ढंग से नहीं आपके काम करेंगे। जो व्यक्ति प्रशासन में है उनके लिए भी समय बहुत अच्छा नहीं है। जो व्यक्ति कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं उनके के लिए भी समय अच्छा नहीं है। विदेशों से काम करने वाले को थोड़े से लाभ हो सकते हैं। हर काम को सावधानी से आज करने की ज़रूरत होगी आपको। तो मीन राशि वाले आज के दिन आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। साथ ही साथ आज के दिन आप राहु के मंत्रों का जाप करें। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह रावे नमः। दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। सर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम त्वं कार्यम विश्वद्वरी विनाशनम। सर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम त्वं कार्यम विश्वद्वरी विनाशनम। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। राशिफल की श्रृंखला में इतना ही। आप मेरे चैनल NAKSHATRAVANI को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।